इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Mbeta XR 75 mg tablet beta blockers नामक दवाओं के समूह से संबंधित है इसका उप्योग उच्छ रक्चाप यानि की उच्छ रक्चाप एंजाइना यानि की दिल से संबंधित सीने में दर्द और अन्यमित हिरदय ताल यानि की अतालता के इलाज के लिए किया जाता है यह migraine भविश्य में होने वाले दिल के दौरे और stroke को रोकने में भी मदद करता है Mbeta XR 75 mg tablet अकेले या अन्य दवाओं के साथ मिलकर निर्धारत किया जा सकता है खुराक और आवरती इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं और आपकी स्थिती की गंभीरता क्या है इसे खाली पेट या भोजन के साथ लिया जा सकता है लेकिन अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए इसे रोजाना एक ही समय पर नियमित रूप से ले इस दवा का पूर्ण लाब प्राप्त करने में आपको कई सप्ताह लग सकते हैं और आपको इसे जीवन भर लेने की आवशक्ता हो सकती है हाला कि यह महत्व पूर्ण है कि आप इसे लेना जारी रखें भले ही आप अच्छा महसूस करें उच्छ रख्चाप वाले अधिकांच लोगों में लक्षन नहीं होते हैं यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिती और खराब हो सकती है इमबेटा XR75MG टैबलेट यानि की इमबेटा XR75MG टैबलेट का मुख्य दुष प्रभाव ठकान, सिर्दद, धीमी गती से हिर्दै गती, चक्कराना और जी मिचलाना है ये आमतोर पर हलके और अल्पकालिक होते हैं ये कुछ लोगों में सांस की तकलीफ या निम्न रक्चाप का कारण भी हो सकता है साइड इफेक्ट के जोखिम को कम करने के लिए आपका डॉक्टर शायद कम खुराक पर दवा शुरू करेगा और धीरे-धीरे इसे बढ़ा देगा अपने चिकित्सक से परामर्ष करें यदि दुष प्रभाव आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं जाते हैं इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीव की कोई समस्या है या उन लोगों के लिए भी उप्यूक्त नहीं हो सकता है जिनकी हिर्दय गती धीमी है परिसंचरन की गंभीर समस्याएं हैं हिर्दय की गंभीर विफलता है या निम्न रक्चाप है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए यह पता लगाने के लिए कि क्या यह दवा आपके उप्योग के लिए उप्योग्त है आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है आपको नियमित रूप से अपने रक्चाप की जांच करवानी चाहिए शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे कुछ दुश्प्रभाव बढ़ सकते हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद